जब भाग ये साथ नहीं दे रहा है, तो समझ लेना कि महनत साथ देगी. With this positive thought, I Tanisha यादव present you all to our lecture number 20 of forestry. अभी तक हम silvicultural system के high forest system को briefly discuss कर चुके हैं और आज के हम अपने इस lecture में copois forest system को briefly discuss करने वाले हैं. तो चलिए बात करते हैं copois forest system की lecture को start करने से पहले हम देख लेते हैं कि आज के हम अपने इस lecture में कौन-कौन से topics को briefly discuss करने वाले हैं. तो आज के हम अपने इस lecture में बात करेंगे copois forest system की जिसके अंदर हम देखेंगे simple copois system क्या होता है, copois with two rotation system क्या होता है, shelterwood copois system क्या होता है, copois with standard system, copois with reserve system, copois selection system और polar system की. उसके बाद हमारा सिफ इस chapter से एक topic रह जाएगा, वो है हमारा choice of silvy cultural system की. कि किस तरीके से हम silvy cultural system को choose करते हैं, जो की आपकी lecture का, यानि की जो की आपके syllabus का बहुत ही important part है, तो उसको हम next lecture में cover करेंगे. उसके बाद हमारा ये जो silvy cultural system वाला topic है, वो खतम हो जाएगा, और फिर हम बात करेंगे नए topic की, that is your word, silvy culture of mangrove and cold forest की. तो चलिए, start करते हैं अपनी इस picture को, और बात करते हैं copois forest system की. तो जब हम copois forest system की बात करते हैं, तो ये एक तरीके का silvy cultural system होता है, जहां पर जो नया crop है, वो कहां से originate होगा, mainly from copois, यानि कि copois से जो नया crop regenerate हो रहा है, ऐसे forest system को हम क्या कहते हैं, copois forest system कहते हैं, और यहां पर जो rotation of crop होता है, वो generally come period का होता है, shorter होता है as comparison to high forest system. देखिए, यहां पर definition जो है, वो आपको दी हुई है, यह देखिए, यहां पर हमारे पास एक हरा भरा पेड़ था, हमने उसकी harvesting करें, और harvesting करकर हमने यहां पर यह जो copois है, in the form of stone, उसको हमने यहां पर क्या कर दिया, छोड़ दिया, और पर कुछ time बात, जो है, regeneration जो है, वो यहां से start होई, और धीरे-धीरे regeneration होके, वो वापस से एक पेड में, एक crop में convert हो गया, तो इसे हम क्या कहते हैं, copois forest system कहते हैं, अब हम देखते हैं, copois forest system के types की, तो सबसे पहला type होता है, simple copois system, यहां पर क्या होता है, कि एक fixed area में, जो हमारा old crop होता है, उसकी clear felling कर दी जाती है, clear felling का मतलब क्या हुआ, कि suppose यह क्या है, हमारा forest area है, और हमने इस वाले area पर complete felling कर दी, मतलब clear felling कर दी, मतलब यहां पर जितने भी trees थे, हमने वहां से सारे पेडों की जो कटाई है, वो कर दी, उसके बाद मतलब इस area में, जब हमने एक भी tree जो है, उसको reserve नहीं किया, बचा कर नहीं रखा, तो यहां पर जो regeneration होगा, वो किसकी मदद से होगा, through stool copiasis, जो आपने trees को काट दिया है, और आपने यहां पर stump छोड़ दिये हैं, in the form of stool, तब regeneration जो होगा, वो यहां से regeneration होगा, तो ऐसी copoise system को हम क्या कहते हैं, simple copoise system कहते हैं, और यहां पर, जो copoising की जाती है, वो spring से starting के पहले ही copoising, जो है, वो थोड़ी बहुत start कर दी जाती है, और stump क्या जो height है, वो बहुत जादा छोटा भी नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर बहुत जादा छोटा हो जाएगा, तो it may have the chance of damage by wind and animals, हवा और animals जो हैं, वो उसको क्या कर सकते हैं, damage कर सकते, in fact, rotting possibilities जो हैं, वो काफी high हो जाती है, सड़ने की जो possibility होती है, probability होती है, वो हाई हो जाती है, और drying या stump splitting की जो damage है, cause है, danger है, वो क्या हो जाता है, बढ़ जाता है, तो इस वज़े से stump का जो height है, वो बहुत छोटा भी नहीं होना चाहिए, प्लस यहां पर जो optimum stump height जो है, वो 15 to 25 cm रखी जाती है, प्लस cutting of stump, जो है, जो है, जब आप stump की कटाई करते हैं, तो वो sloppy manner में कट होना चाहिए, जैसे for example, यह कोई, एक सब्सक्राइब का अमार कटी होना चाहिए, तो अब यह क्या है, यह tree है, अब आपने इसकी cutting करी, तो यह sloppy manner में कट होना चाहिए, मतलब जो stump का formation हो रहा है, वो इस तरीके से slope बना होना चाहिए, ताकि जो पानी है, वो यहां पर ठहर ना जाए, पानी जो है, वो यहां से rainfall जब हो रहा है, तो यहां से जो पानी है, तो इस वजए से cutting जो है, वो in a sloppy manner cut किया जाना चाहिए, ताकि rain water जो है, वो easily drain हो जाए, फिर tending operation जो है, वो दूसरे second year से जो है, tending operation जो है, वो carry out किये जाते हैं, plus thinning जो है, वो according to the management option, जो है, वो की जाती है, कि आपको किस तरीके से आपको paid जाहिए, और उसके management option को देकर, thinning जो है, वो की जाती है, और crop यहां पर जो obtain किये जाते हैं, वो even aged होते हैं, फिर अगर हम इसको apply करने की conditions की बात करें, कि कब इसे apply करना किया जाना चाहिए, तो ऐसे region पर, जहां पर locality जो है, bigger timber की production को support नहीं करता है, वहां पर simple copy system को जो है, application उसका किया जा सकता है, ऐसे regions में, ऐसी जगाहों पर, ऐसी locality पर, जहां पर bigger timber का production नहीं होता है, वहां पर इसको applicable किया जा सकता है, apply किया जा सकता है, फिर यह जो suitable, it is suitable for social forestry establishment, फिर it is suitable for private lands as rotation, जैसे मैंने आपको बताया था, हमारे starting के lecture पर ही, कि social forestry क्या होती है, private lands क्या होते है, तो वहां के लिए यह काफी ज्यादा suitable होता है, क्योंकि rotation क्या है काफी shorter है, तो आपके जो crops है, वो आपको जल्दी मिलेगी, और इंकम भी आपकी ज्यादा होगी, क्योंकि rotation period जो है, वो short है, इस वज़े से, फिर अगर हम इसके applicable, कौन से species के लिए की जाती है, तो यह जो है dry, जैसे for example, यह dry fuel forest, तो तर्मिल नाडू में है, वहां पर जो है, इस simple cupoist system को जो है, इसको apply किया जाता है, for eucalyptus globules, यह एक species है, तो यह काफी important point है, इससे आपको question पूछ सकता है, काफी important है, कि simple cupoist system को, कहां पर follow किया जा रहा है, तो तर्मिल नाडू के dry fuel forest पे जो है, इसको follow up किया जा रहा है, इसको apply किया जा रहा है, फिर अब हम बात करते है, cupoist is of two rotation system, it is the second type of cupoist forest system, तो यहाँ पर क्या होता है, इस system में generally, first rotation के end तक, जो cupoist है, few selected pools जो हैं, जो बचे हुए रहते हैं, उनको second rotation के लिए छोड़ दिया जाता है, बतलब suppose कि आपके पास, यह कोई एक forest area है, तो आपने इस आधे portion का जो है, आपने क्या किया, first rotation में इनको क्या किया, छोड़ दिया, selected poles जो हैं, जैसे suppose, कि यहाँ पर आपने कुछ पेडों की कटाई करें, और कुछ पेड जो हैं, आपने उनको छोड़ दिया, और उनको आप क्या करोगे, second rotation में, आप उनको क्या करोगे, selected poles को आप कट करोगे, तो that is your what co-points of two rotation system, यहाँ पर जो इसका objective होता है, वो यह होता है, कि आपको कुछ timbers जो हैं, वो बड़े साइस के मिले, क्योंकि मैंने आपको क्या बताया, कि first rotation जो है, जिससे suppose, आपने यहाँ पर सबसे पहली बार क्या करी, felling करी, cutting करी, तो यहाँ पर आप कुछ trees जो है, आप उनकी कटाई नहीं करोगे, आप कुछ strand जो है, कुछ few selected poles जो है, उनको छोड़ दोगे, ताकि वो और ज़्यादा ग्रो करे, और जब second rotation कर टाई माएगा, तब आप उनकी कटाई करोगे, ठीक, तो इसका जो major objective होता है, ताकि आपको कुछ bigger sized timbers जो है, वो आपको मिले, और फिर जो यहाँ पर जो selected poles होते है, उनको retain कर दिया जाता है, second rotation onwards के लिए, और initial felling में उनकी कटाई जो है, कि shelter wood system क्या होता है, हम इतने time से discuss करते आ रहे हैं, shelter wood system क्या होता है, बस यहाँ पर जो shelter wood system होगा, वो copois वाला होगा, मतलब जो regeneration हो रही है, यहाँ पर वो copois के through होगी, बाकि high forest system में किस के through हो रही थी, बीजों के through, seedling के through हो रही थी, ठीक, तो अब यहाँ पर क्या हो रहा है, कि कुछ shelter woods जो होते हैं, वो standards के होते हैं, it means 125 to 150, जो आप planting करोगे, तो 125 to 150 जो है, आप उसको first layer felling में, जो है, आप उनकी कटाई रोक दोगे, ताकि आपको standard जो है, वो maintained रहे हैं, आप जो shelter trees जो यहाँ पर होंगे, वो most promising ones होंगे, it means what, कि जिंकी कटाई आप में रोक दी है, initial felling में, first layer felling में, वो आपको बहुत अच्छा timber देंगे, और आपको उनकी growth देखकर ही लग जाएगा, कि नई बहुस ही है, तो काफी अच्छा बड़ा होने वाला है, और आपको जो बदले में, जो timber मिलेगा, वो काफी अच्छी quality का होगा, not free timbers होंगे, तो वो बहुत ही promising ones होंगे, आप यहाँ पर जो trees retained होते हैं, वो ऐसे होते हैं, और बहुत ही काफी securely established किये जाते हैं, जो हैं, उनको रिटेइन किया जाता है, उनको पाइसे को जिनको पता है, कि यह डेफिनिटली बड़े होंगे, तो यह काफी अच्छे timber जो है, वो हमें प्रोवाइट करेंगे, तो therefore, thereafter shelter जो है, वो gradually remove किया जाता है, दीरे दीरे, और जो number of standards retain की जाती है, वो species के according, vary करती जाती है, उनके conditions के according, वैसे अगर normally देखा जाए, तो normally prescribed standards, प्रती हेक्टर, एक हेक्टर में, 125 से 150 जो कोपाइस होंगे, initial तोर पर उनको छोड़ दिया जाता है, और फिर बाद में, फिफ्थ एर में उनको reduce कर दिया जाता है, तो फिफ्थ एर में, वो 60 to 75 पर हेक्टर रह जाते हैं, और दसवी साल में, completely उनका जो removal है, वो कर दिया जाता है, फिर अगर हम इसके condition of applicability की बात करें, कि किन conditions में, shelterwood copoist system को apply किया जाता है, तो ये उस region में applicable होता है, जहाँ पर frost जो है, बहुत ही common होता है, frost की condition काफी common होती है वहाँ पर, और ये उस site के लिए applicable है, बहुत ही अच्छा site माना जाता है, जहाँ पर conditions कैसे होते हैं, लार्ज साइस timber प्रोड्यूस करने की conditions होती है, और ये उस condition के लिए उस region के लिए भी applicable है, जहाँ पर species जो है, वो copoies के थूरू longer duration तक टिक पाते हैं, और उनकी जो generation है, regeneration है काफी अच्छी हो पाती है, with the help of copoies, और ये उस region के लिए भी applicable है, जहाँ पर ज्यादा से ज्यादा small sized timber की ज़रूरत पड़ती है, ठीक, चलिए, next जो है हमारा fourth type, जो है copoies का वो है, copoies forest system का वो है, copoies with standard system, तो यहाँ पर देखे, यहाँ पर क्या होता है, यह एक तरीके का कौन सा silvicultural system है, जो कि copoiesis पर based होगा, लेकिन ऐसी copoiesis पर, जहाँ पर overwood, जो है, वो किसकी हो, seedling origin की हो, ध्यान से सुनिएगा, यहाँ पर क्या होता है, generally देखा जाए, तो copoies system में, जो timber आपको मिलता है, वो उतनी अच्छी quality का नहीं मिल पाता है, generally small size का मिलता है, लेकिन यहाँ पर, जब आप standard system से, copoies forest system को apply करते हैं, तो यहाँ पर क्या होता है, कि suppose आपने यह जो tree है, इस tree को आपने, यह जो tree की growth हुई है, यह tree किसके through growth हुआ है, seedling से grow हुआ है, ठीक, कौन से system से grow हुआ है, seedling से, seedling से यह grow हुआ है, और फिर जब आप इसकी कटाई करते हैं, और जब इस copoies से क्या हो रहा है, regeneration हो रहा है, तो उसको poies system को आप क्या कहते हैं, standard system कहते हैं, मतलब overwood, यहाँ पर जो आपको overwood मिल रहा है, उस tree का regeneration है, वो कहां से होना चाहिए, seedling के through होना चाहिए, ऐसा नहीं कि आपने देखे, अब यहाँ से जो आपको poies system आपने काटा, तो यहाँ से जो regeneration होगा, वो आपको क्या कहलाएगा, standard system कहलाएगा, ठीक, तो उसके बात जो यह जो चलता रहेगा, उसको हम क्या कहते हैं, standard system कहते हैं, ठीक, यहाँ पर लिखा हुआ है आपका, कि इसका मतलब क्या होता है, और इसका जो main objective है, जो main standard जो इसका standard जो रहता है, वो कितना रहता है, मतलब इसका standard objective keeping standard जो है, वो यह कि to supply a large size timber, जाद बड़े सा इसका timber supply करने के लिए, तो give protection against frost, frost के लिए, फिर क्या होता है, to enrich the copise crops, copise crops के enrichment के लिए, to maintain vigor of the copise seedlings, to increase the revenue from unit area, तो यह आपका क्या होता है, standard system होता है, both type होता है, copise forest system का, अब यहाँ पर जो crop है, वो दो stories में compose की जाती है, दो level में होता है, जो lower story रहती है, वो even aged copise होती है, वेरेज, जो upper story रहती है, वो different species की होती है, और different ages की होती है, similarly, हर story का, जो rotation होगा, वो specific rotation होगा, जैसे हमने, हमने two-story forest system के बारे में पढ़ाता है, तो यहाँ पर भी, दो stories होते हैं, दो level होते हैं, तो पहला, जो lower level होगा, वो even aged का होगा, अपर story जो होगा, वो different species का होगा, और different ages का होगा, ओके, next, जो fifth type है हमारा, वो है copise with reserve system, copise with reserve system के, अगर मैं बात करती हूँ, तो यह एक तरहिए का silvicultural system है, जिसमें क्या की जाती है, felling जो है, वो suitable areas पे की जाती है, जिसे की benefit क्या होगी, आपने जो trees reserve करके रखे हैं, जिसमें financially immature growth जो है, वो हुआ immature growth है, आपने उनको क्या क्या हुआ, reserve करके रखा हुआ है, और आप उस पे क्या कर रहे हो, management techniques, standing operation करते जा रहे हैं, ताकि उस tree की जो growth है, वो properly हो जाए, और plus, जो valuable species है, आपने उनको क्या करके रखा हुआ है, reserve करके रखा हुआ है, और फिर जब अच्छे time period में, आपका अच्छे size का timber हो जाएगा, तब आप उसकी cutting करते हैं, ताकि उसका copoise जो है, वो भी काफी कैसा होना चाहिए, healthy होना चाहिए, जब copoise healthy होगा, तो उसमें से जो regeneration होगी, वो भी काफी healthy plant की regeneration होगी, तो इस तरीके से, या तो आप valuable species को single form में भी अगर आप रखते हैं, तो वो single form में भी रख सकते हैं, या in the form of groups भी रख सकते हैं, तो यहाँ पर जो trees आप reserve करते हैं, वो कैसा होता है, या तो economics के basis पे, यानि कि आपको lower input लगा के higher output चाहिए, तो इस वज़े से भी आप economics basis पे भी कर सकते हैं, या protection consideration, अगर आप किसी valuable species को extinct होने से बचाना चाहते हैं, उसको आप protect करके रखना चाहते हैं, तो इस objective से भी आप इस reserve system को follow कर रहे होते हैं, यही बाते लिखी होई हैं यहाँ पर, और अगर हम बात करें, तो यह modification होता है, simple copoy system का, वहीं यहाँ पर क्या होता है, retention होता है, some advanced growth of peak, to avoid unwanted sacrifice of food, फिर poles of some miscellaneous species are also reserved to maintain a mixed crop, which maintains a site quality, definitely, इस point को काफी ध्यान से पढ़ियेगा, retention of all crops along nalas, and in areas liable to erosion with a view to soil conservation, nalas मतलब जो आप लोग नाले बनाते हैं, proper क्या करने के लिए, drain water को drain करने के लिए, जो आप drainage system बनाते हैं, तो soil erosion को वह तरीके से क्या करता है, रोपता है, और soil conserve करता है, तो इस objective से भी कोपाइस जो है, वो reserve किया जाता है, with reserve system, ठेक, फिर क्या होता है, retention of some trees of local economic importance, to provide materials to industries, all other practices are similar to simple कोपाइस system, बस यहाँ पर क्या हो जाता है, कि छारे practices जो है, वो simple कोपाइस system की तरहा ही होते हैं, लेकिन आपका जो objective होता है, वो different हो जाता है, और थोड़ा सा modification हो जाता है, simple कोपाइस system से, ठीक, चलिए, अब हम बात करते हैं, किसकी? Sixth part, that is your what? कोपाइस selection system की, यानि कि आपके sixth type की, जो की कोपाइस forest system को belong करता है, तो यह, वो silvicultural system है, जहाँ पर failing जो है, वो principle of selection system के principle पर की जाती है, बट regeneration जो है, वो आपके किसकी थूँ obtain होगा, कोपाइस की थूँ हम यह already पढ़ चुके हैं, यहाँ पर क्या होता है, यह एक तरीके का silvicultural system है, जहाँ पर cutting of trees जो है, वो कौन से principle पर work करेगी, selection system पर work करेगी, बट regeneration जो है, वो आपका कोपाइस की थूँ ही होगा, procedure देख लेते हैं, यहाँ पर जो exploitable size जो होता है, वो fixed होता है, that means, वो diameter of girth जो है, वो fixed होगा, based on the need or demand, आप need कैसी है, आपका demand कैसा है, तो उसका जो size होता है, वो fixed होता है, फिर thereafter, फेलिंग साइकल जो है, उसको accordingly, डेटरमाइन किया जाता है, प्रॉपरली उसको देख रे किया जाता है, कि कब आपको उसकी पैलिंग साइकल, उसको परफॉर्म करना है, फिर रेजेंडरेशन जो है, वो copoiesis के through ही obtain किया जाता है, और यहाँ पर जो आपका crop obtain होगा, वो univaneaged होगा, और यह किसमे किसमे, acacia का tetchu, acacia modesta, olea caspidata, and salph or response को अपलाई किया जाता है, तो यहाँ पर जो applicable वाला पार्ट है, उसको ध्यान से देखेगा, और होसे के तो note down करते रहें, कि आपको यहाँ से MCQs जो है, वो बहुत ही पूछ सकते, बहुत ही अच्छे से questions यहाँ पर से बन सकते हैं, कि copoiesis selection system जो है, वो किस पर applicable है, इस तरी के से, फिर last जो है हमारा, वो है polar system, तो polar जो है, वो किसको refer करता है, it refers to the cutting of tree stem, usually above the browsing height, यानि कि क्या हो रहा है, कि यहाँ पर आप जो tree के stem को cut कर रहे हो, suppose यह कोई tree है, और आपको copoies, जैसे आपका जो normal standard है, आपको copoies उतना जो है, वो आपको रखना है, ताकि वो wind या animal के द्वारा collapse नहो सके, तो आप उसको जो लंबाई है, वो थोड़ा और उपर रखते हैं, और suppose यहाँ तक कि आपको copoies रखना है, बट आपने क्या क्टिंग यहाँ से करी, तो ऐसे system को हम क्या कहते हैं, polar system कहते हैं, to obtain a flush of shoots, flush of shoots का मतलब, both shoots with immature leaves, shoots मतलब stems, right, shoots with immature leaves, तो immature leaves को हटाने के लिए याने कि देखिए आप cutting इस तरीके से करते suppose यहाँ पर immature वो है क्या है leaves है तो आपने cutting यहाँ से करें और जो immature leaves है वो यही रह गया तो वो क्या होंगे बाद में ज़र जाएंगे और वो एक तरीके से क्या करेंगे immature leaves है तो यह क्या होंगे mature होने तक यहाँ पर जो कुपाईस रहे गया तो उसमें एक तरीके से जान रहेगी एक तरीके से क्या हो उसमें जान रहेगी और वो next time regeneration के लिए वो क्या करेगा help करेगा और polar system जो है वो applicable है for obtaining maximum fodder fodder का मतलब क्या होता है जो हम भेड़ बक्रियों गाय के लिए जो हम चारा ले जाते हैं तो यह उसके लिए बहुत ज़्यादा काम में लाया जाता है और इसलिए किसमें अप्लिकेवल है सेलिक स्पीशी में हार्डवीक्या बिनाता में और mixed dry deciduous forest जो होते हैं वो polar system को follow कर रहे होते हैं जिस देखें यहाँ पर आपको diagram दिखाई दे रहा है यहाँ पर देखें यह जो यह A picture है यहाँ पर part A में देखें कि यहाँ पर हमने क्या किया हुआ है कि यह जो हमने इसकी cutting करी है तो देखें यहाँ पर यह तो इसकी तो polar system देखें यहाँ पर आपने इतना छोड़ दिया है और इसको जो है आप cut above the height of grazing cattle and deer ठीक है मतलब आप जिससे देखें आप उसके उपर जिससे यहाँ पर क्या हो रहा है कि आप इसको cut कर रहें तो यहाँ पर जो deer है जो cattle है वो यहाँ पर आकर इसको खा नहीं सकते तो आप थोड़ा उपर तक छोड़ते हैं मतलब यहाँ height तक जो है वो cattle नहीं पहुँच पाएंगे तो इसके लिए ठीक इस तरीके से आप जो है 100% question पूछ सकता है कि कब कहां पर आप कौन सी condition पर कौन सा स्रीडी कल्चरल सिस्टम का इस्तमाल या उसका choice कर सकते हैं तो प्लीज मेरे इस वीडियो को जादा से जादा शेयर करें लाइक करें कमेंट्स करें और चैनल को सब्स्राइब करना ना भूलें थाद्स पर वाचिंट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्